अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome back to my channel. So आज हमारा न्यू टॉपिक है जिसका नेम है what happen to body if the gall bladder is remove. अगर हम अपनी बॉडी से gallbladder यानी पित्ते को रिमूव करते हैं तो हमारी बॉडी कैसे फंक्शनिंग करेंगी। ऑब्वियसली gallbladder यानी कि पित्ता जो हमारी बॉडी में है कोई ना कोई तो उसका function है, इसलिए ही हमारे बॉडी में शामिल है। लेकिन अगर इसे कुछ कॉम्प्लिकेशंस की वजह से या फिर अगर स्टोन्स इसमें हो गए हैं, इसे रिमूव कर दिया जाए तो इसका काम कौन करेगा या हमारी बॉडी का जो function है वो कैसे परफॉर्म किया जाएगा। सो सो स्टार्ट करते हैं कि gallbladder के function क्या है, ये कहाँ पर प्रेजेंट है, मतलब इसकी लोकेशन कहाँ पर है, इसका साइज़ क्या है, इसकी शेप क्या है। सो स्टार्ट करते हैं। gallbladder के अगर साइज़ की बात की जाए तो ये फोर इंच लॉन्ग है, शेप इसकी पियर शेप है, मतलब नाशपाती जैसी है। लोकेशन की बात की जाए कि gallbladder कहाँ पर प्रेजेंट है तो हमारी बॉडी की राइट साइड पे लिवर प्रेजेंट है, उसके नीचे ही जो है हमारा gallbladder जो है वो प्रेजेंट है। हमारी बॉडी का एक ऑर्गन है लिवर, जिसका काम क्या है, बाइल को बनाना। बाइल जो है येलो ब्राउन डाइजेस्टिव एंजाइम है जो कि लिवर बनाता है और इसे स्टोर करता है इन gallbladder. और लिवर जब अपना बाइल को बना लेता है तो ये हेपाटिक डक्ट के ज़रिए जो है gallbladder में से ले जाकर वहाँ पर स्टोर कर लेता है। सबसे पहले बाइल तो है, जब हमारा उसका डाइजेशन में रोल नहीं होगा, बाइल जो है वो gallbladder में स्टोर ही रहेगा। लेकिन जैसे ही हम लोग खाना खाते हैं, इसोफेगस के ज़रिए जो हमारे स्टमक में फूड आता है वहाँ पर जो भी प्रोसेस होना है, डिफरेंट जूसेस ने वहाँ पर रिएक्ट करके उसको जो है सेमी सॉलिड फूड में जो है वो कन्वर्ट करना है। इसके बाद जो है फूड आएगा हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन के फर्स्ट पार्ट जो है ड्यूडिनम, यहीं पर जो है gallbladder का काम शुरू होता है। यहाँ पर ही ड्यूडिनम में ही जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट है, बाइल जो है वो सीक्रेट होगा और स्मॉल इंटेस्टाइन के ड्यूडिनम पार्ट में जो है वो रिएक्ट करेगा। और ड्यूडिनम में ही जो है वो फैट को ब्रेक डाउन किया जाता है इनटू स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में। इसके बाद जब फूड जो है ट्रैवल करेगा into the jejunum and ileum, ये दोनों पार्ट भी स्मॉल इंटेस्टाइन के ही हैं। जब यहाँ पर फूड आएगा तो जितने भी उसमें मॉलिक्यूल्स या एंजाइम रह गए हैं हमारे फूड में, उसको भी अब्जॉर्ब कर लिया जाएगा ताकि वो हमारी बॉडी में और टिश्यूज़ में जो है वो स्टोर हो सके और हमारी बॉडी को जो ऑर्गन्स हैं उनको फीड किया जा सके। अब फूड में से जितने डेड फाइबर, वाटर या डेड सेल रह गए हैं वो कॉलन में जाएंगे और टर्न इनटू स्टूल, मतलब कि वेस्ट के ज़रिए जो है वो हमारी बॉडी से निकल जाएंगे। क्वेश्चन ये है, can we survive without gall bladder या फिर what happen to body if the gall bladder is remove. अगर gallbladder को हम अपने बॉडी से रिमूव कर देंगे तो हमारा डाइजेशन प्रोसेस कैसा होगा।
सो, इसका आंसर है yes you can survive without gallbladder. आप पित्ते के बगैर जो है गुजारा कर सकते हैं। सिर्फ ये इसमें डिफरेंस आएगा जब gallbladder नहीं है तो बाइल जो है वो स्टोर नहीं होगा, लिवर जो है डायरेक्टली बाइल को जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में फेंकेगा ताकि वहाँ पर फूड की डाइजेशन जो है वो कंटिन्यू रह सके। आपको सिर्फ अपनी डाइट जो है वो मेंटेन रखनी है, जैसे कि आपको फैटी, ग्रीसी या प्रोसेस्ड फूड जो है वो ओवर कुक फूड नहीं खाना है, जो कि आपको प्रॉब्लम काज करेगा in the form of gas, bloating and diarrhoea. So that's all about the today topic. उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली होगी gallbladder के बारे में। सो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी और आप किस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं। Thank you.